मदद करो, यहां बहुत सारे स्टफ टॉइज है वाँ, एक चमकीरा आली शान कोट बनाने के लिए यहां काफी टॉइज है यह सबसे होट ट्रेंड है मैं इसे लेकर पागल हूँ मैं जीनियस हूँ मैंने ग्रेगरी का हमशकल बनाया है ग्रेग, देखो, यह तुम हो प्यारा है न, यह क्या है देख नहीं रहा इसके बारे में क्या खयाल है उपस, ड्रॉइंग गायब हो गई याहू यह आउटफिट कमाल की लग रही है क्या तुम्हें पता है, यह क्या चल रहा है नहीं, मेरे मूव्स पसंद नहीं आए फिर, कम से कम फिट तो देखो तुम शांदार लग रही हो यह बढ़िया है मुझे पार्टी में कौन सी टाय पहननी चाहिए यह या फिर यह वाली मैं क्या पहन कर जाऊ अल्मारी में कुछ भी अच्छा नहीं है मेरे पास पहनने के लिए कुछ भी नहीं है रे, तुम्हारे पास कितनी सारी टाइज है क्या मैं कुछ ले सकती हूँ हे, तुम्हें इतनी सारी किस ले चाहिए शक्रिया, यह भी काम आएगी सबसे पहले मैं सबी टाइस को एक साथ सिल दूँगी मेरी कलेक्शन मैं बिमार में हसूस कर रहा हूँ देखो, क्या ये प्यारी नहीं है अब मेरा क्या होगा? ये लो एक, अब मैं फालतू हिस्से को काट दूँगी वाला एक स्टाइलिश्ट कर दयार है एक स्टाइलिश्ट कर क्या किसे ने मुझे पहले बताने की कोशिश की? मैं इस चैप्टर को खतम करने का इंतजार नहीं कर सकता ग्रेक्स से मिलो कैंपस का आतंग ही, मेरा बैग तुमने इसे फार दिया बमर बाई क्या, बस बहुत हुआ तुमने मेरा बैग बरबाद कर दिया लेकिन मैं अपने लिए एक नया बना सकता हूँ इन चेंज से इस्तमाल से ही, मुझे चक्कर आ रही है तुम्हें क्लास में जाना है और मुझे काम पर लगना है थोड़ी शक्ति और स्पीड इसे यहां जोड़ो बूम एक नया चेंज बैग तैयार है यह बिल्कुल नहीं तूटेगा ग्रेग, कितना होट है ग्रेग, ही हाई हलो, क्या चल रहा है ज्यादा कुछ नहीं ग्रेग, तुम मेरे फ्रिंस चार्मिंग हो क्या तुम अंधे हो या कुछ और ओ, मैं समझ गया दिल, ग्रेग एरिका, मुझे समझ नहीं आया यह बेकार है मुझे कुछ करना होगा मुझे कैंजी चाहिए और पिंस यह सब कुछ ठीक कर देगा रेगरी, मैं तुम से प्यार करती हूँ एरिका, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया मैं भी तुम से प्यार करता हूँ क्या तुमारी हिम्मत कैसे हुई तो यह है तुमारा प्यार जटाने का तरीका यह लो डगार मारने का कॉंटेस चालू है पहले मैं तुम मस्बूर्थ हो मैं यह बहतर कर सकता हूँ वाँ वो काफी शक्ती शाली था ठीक है ठीक है मेरी बारी उप्स मेरी बन पसंट टॉप यह बरबाद हो गई है दल्की सिर्फ तुम्हारी है मुझे पता है केविन मेरे पीछे आओ बॉटल्स खोलो मैं तयार हूँ मैं सारा सोडा पी लूँगा ठीक है एक भी बॉटल नहीं बची इससे क्या होगा अब गिराने के लिए कुछ नहीं है मेरा पीट मुझे तुम्हारी लेक नई टॉप मिल गई है यह प्यारी नहीं है बहुत अजीब है हम मेरे पास एक आइडिया है कैंडी रुको थोड़ी सी हाट ग्लू और पैप्सी की धकन टॉप का रूप भी बदल देंगे वाँ एरिका यह कमाल की है कमाल कर दिया यह तो कुछ भी नहीं है इसे अभी साफ करो मैंसे धो दूँगी शिक्रिया मुझे बहुत भूग लगी है हो नहीं स्कर्ट फिर सगंदी हो गई हर बार कैंडी बहुत हो गया इसे रोक ना होगा यह लो एक टेबल क्लॉट में खुद को लपेटो और मेरे पीछ जाओ यह एक स्टाइलिश फिट है अगर तुम कपर नहीं बदलोगी तो हम तुमारी स्कर्ट बदल देंगे सॉफ्ट ग्लास क्या? और एक बड़ा जिपर किस लिए? तुम्हें एक सेकेंड में पता चल जाएगा इसे एक साथ जोड़ो इसे थोड़ा सा हिलाओ हिरानी हो रही है सही कहा? तड़ा तुम्हारी नई स्कर्ट तयार है इसे पहन कर देखो वाँ मुझे अच्छा लगेगा शांदार स्कर्ट कमाल की फेट हुई है चलो अब देखते हैं कि ये कितनी काम की है सब तयार है वेटर वाँ कैश शांदार स्कर्ट है मेरे लिए एक कप निम्बू पानी लाओ दो मैं भी ओर्डर देना चाहता हूँ हे आपका निम्बू पानी बहुत बहुत शुक्रिया क्या हम बैठ जाए नहीं और मैं टेस्ट चुरू कर रही हूँ ओ हाँ ये काम कर गई क्या हम ये एक और पार करे ये काम कर गई अब मुझे निम्बू पानी के दिलने का डर नहीं है उप है इससे कोई फरक नहीं पड़ता शांदार पार्टी जोर शूर उपर है ती दोस्तो हाई इस आउटफिट में क्या गरबर है क्या ये वरक आउट आउटफिट है ये एक बाड़ी है जिम नहीं तुम कितने बुरे हो मुझे सब ठीक करना होगा मुझे टिंसल चाहिए जितने ज्यादा उतने बहतर ही उसे क्या परिशानी है एरिका साथ हाओ तुम क्या करना चाहाती हो वा पार्टी जारी है शुक्रिया बेस्टी कभी भी मैंने एरिका को बताया कि मैं उससे प्यार करता हूँ वो पागल हो गई और मुझे पर गुसा करने लगी ये किसी को समझ नहीं आएगा ग्रेक, ये शर्ण नाग है अभी अपनी जीन्स उतारो अभी भी मुझे थोड़ी इज़त बागी है उन्हें उतार नहीं होगा तुम्हें मेरी जीन्स किस लेज चाहिए वैसे भी ये पहनने लायक नहीं है तुमने वो देखा मिश्वास नहीं हो रहा जीन्स विल्कु बेकार है लिकिन मैं अभी भी इन्हें किसी चीज के लिए इस्तुमाल कर सेथी हूँ बैल्ट को और यहान से काट कर उसमें से इक ठोकर बनाए शान्दार हैर कलिप्स के लिए मैं और मेनद करूँगी बैल्ट के लूप्स काटे और उन्हें हेर्पिन से चिपका दे ये बहुती स्चालिश बनी है एरिंग्स के बारे में क्या? उन्हें डेनिम में लपेटे तैयार है? जहां तक ग्रेगरी की बात है मेरे पास उसके लिए नई जीन्स है ये बरदाश्ट से बहार है ब्रेक, तुम्हें ये कैसे लगे? वाँ, बढ़िया शुक्रिया वैसे, मेरे पास तुम्हारे लेक सर्प्राइज है नई जीन्स मेरे लिए, शुक्रिया तुम सबसे अच्छी हो आखिरकार, बेल बच गई हम ब्रेक पर है लगता तो है ये लो, बढ़िया मेरे पास एक आइडिया है क्या तुम्हारे पास कैंची है? बिलकुल, शुक्रिया मैं खुट टाइट्स काटूंगी और इन्हें सूपर फैशनेबल स्टॉकिंग बनाऊंगी ये तैयार है ये कमालकी है शुक्रिया बेस्टी, जाने के लिए तैयार एरिका, मेरे भाई ने एक एक्स्पेरिवेंट किया और अब हर जगा ग्लू है इसके अलावा मेरे जूते निकल नहीं रहे मुझे नहीं पता कि क्या करना है मैं यहाँ हूँ वो, ये क्या है? ग्लेक से पूछो खेर ग्लू ये एक प्लान लग रहा है देखो, मैंने टिक टॉक पर क्या देखा ग्लिटर वाले जूते हम उनके जैसे बना सकते है वा, मुझे ये जूते चाहिए हमारे पास ग्लिटर है इतनी ग्लू काफी होगी चलो इसे करते है ग्लू लगाएं और इस पर ग्लिटर शड़के ये काम कर रहा है हाँ, उठो चलो पूरे जूते पर ग्लिटर लगाए फ्यू, ये काम कर गया जूते शानदार है सही कहा? देखो वो कितने चमक रही है चलो भी, पार्टी में चलते है ये स्वेटर बहुत आम है हालाकि मेरे पास एक आइडिया है स्लीव्स को काटे अब एक स्वेटर स्टाइलिश लेग बॉर्वर में बदल गया है एरिका, हाई तुमने क्या खरीदा मैं एक बड़ी सेह में गई थी बहुत बड़िया मैं एक सेकिंड में तुमें सब कुछ बताती हूँ सबसे पहले चलो थोड़ी चाय पीते है ये अच्छा रहेगा उन्होंने मेरे लिए एक पर कोट छोड़ा है वो कितने अच्छे है हो नहीं, मेरा कोट ये भयानक है एरिका, मुझे माफ कर दो उदास मत हो मैं उदास कैसे नहीं हो सकती मैं चीज़े ठीक कर दूँँगी मैं वादा करती हूँ इसे पकड़ो, मैं इसे काटूँँगी अब हमारे पस एशे तुकरे हैं और मैंने ऐसे सलोंगी अब हम उन्हें चेनलिंक्स की तरह जोड़ेंगे इसे ट्राइ करो वा, मुझे ये बहुत पसंद आया मेरे पास एक मैचिंग, हैंड बैग और जूते भी है चलो, फोटो शूट करते हैं स्माइल करो और कैमरा को देखो यो, यहां सबते कूल कौन है कैंडी वा, बढ़िया हिट था कैंडी, मुझे रेखो और मुझे उपस, ही, तुम मुझे उलचना नहीं चाहोगे अपनी बॉल को बाई कहो नहीं, ऐसा मत करो हाँ, देखो यह बहुत बुरी है तुम्हारे बॉल एक पॉकी बॉल बैग में बदल गई पिकाचू लाइटिंग स्ट्राइक अरे यार पिकाचू बढ़िया बाई गुड मॉर्निंग, हेल्दी दुनिया हेल्दी लड़की इस दुनिया को शेप में ले आएगी चलो काम पर लगते हैं अपना हाँ सीधा रखो शुक्रिया हेल्दी लड़की तुम्हे बार बेल उठाना चाहिए शुक्रिया हेल्दी लड़की तुम और उपर जा सकते हो बच्चे मुझे तुम पर विश्वास है शुक्रिया हेल्दी लड़की ओ नहीं तुम कहां जा रही हो बेटा मैंने तुम्हें तुम्हारे कमरे की गंदगी के बारे में कितनी बार बोला है अपना समान ठीक करो दूर को पोचो जाड़ो लगाओ तुम कभी मेरी बात नहीं सुनते चलिए भी मॉम साफ करो मदद और मोटिवेशन के जरूरत है हेल्दी लड़की यहां आ गई है मुझे पता है कि सफाई को मज़ेदार और रुमान्चक कैसे बनाया जाए क्या? बास्केट बॉल खेलना चाहोगे? हाँ, बढ़िया है मुझे बॉल फेकना बहुत बसंद है मेरा मतलब बॉल से नहीं था अपने सारे गंदे कपरे लॉंडरी बासकेट में डालो जरूर हाँ, बढ़िया शॉर्ट दोस्त शबाश, क्या तुम यह फिर से कर सकते हो? तुम सफाई में चांपियन हो गंदे मग के बारे में क्या ख्यायाल है? मेरा जोरदार शॉर्ट देखो, हेल्दी लड़की रुक जाओ, मग के चन में जाएगा बेबी जॉर्डन, मॉम का राजा बेटा प्रीज, मुझे नीच उतारो क्या? इतना सारा अनहेल्दी खाना मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूँगी ये खाना तुम्हारी बॉड़ी के लिफ दुरा है मैंसे तुम्हें साबिक लेकर के दिखाऊंगी वो क्या है? ये एक इशारा है कि तुम्हें इस जंग की ज़रूरत नहीं है लेकिन मैं मुझ पर विश्वास नहीं है अपनी टोकरी उठाने की कोशिश करो अराम से ठीक है? वो किसा रहा? परिशानी हो रही है बहुत भारी है गिलो इसके बज़ाए हेल्दी खाने की चीजों की टोकरी लो और तुम मजबूत बन जाओगे शुक्रिया हेल्दी लड़की मैं हेल्दी शॉपिंग की गुरू हूँ होट टॉग खाने के कॉंटेस्ट में आपका स्वागत है ये पिछले साल के चांपियन मिस्टर कॉक रूच है वो जीतने वाले को इनाम देंगे बढ़िया रेडी सेट खाना शुरू करो रुको मैं तुम्हें ये नहीं करने दूँगी ये सबी होट टॉग्स तुम्हें बिमार कर देंगे क्या तुम स्टॉंग बनना चाहते हो मेरे पास एक बहेतरा आइडिया है हें हमारे होट टॉग्स वो उन्हें कहा ले गई ये एक सॉसेज हूप है बुरा नहीं है सॉसेज खाने के बजाए उन्हें अपनी कमर के चारों और गुमाए और आपकी कमर आपको शुक्रिया कहेगी कितना अनुखा है जीत के लिए होट टॉग्स क्या हम इसे करके देखे बिल्कुल गुमाने के मजे लो इसे मुझे दो नहीं ये मेरा है ये रहा मेरा हॉट टॉग मैंने खा लिया हाँ हमें विनर मिल गया बधाई हो हमारा नया हॉट टॉग इटिंग चैंपियन सॉसेज टॉफी तुम्हारी है मैं इसे लूँगी नहीं तुम नहीं लोगी क्या सब कुछ कहां गया हाई फिटनेस शॉपिंग में तुम्हारा स्वागत है टॉकरी को फर्ष पर रखो अब अपना समान उठाओ एक बार करके देखो अब स्कॉट करो और जार को टॉकरी में रखो तुम्हारे लिए अच्छा है अब उपरी शेल्फ पर पहुँचने के लिए खूदो ये बहुत मज़िदार है पिटनेस शॉपिंग बहुत मज़िदार है रुक जाओ मैं तुमसे बात कर रही हूँ कानून के नाम पर रुक जाओ आप और तेज भाग सकती है ओफिसर मुझे आप पर विश्वास है हाँ मैं स्ट्रॉंग हूँ मैं से सक्साबित करूँगी मैं सबसे तेज हूँ रुक जाओ तुम हेल्दी अरेस्ट में हो ओफिसर दूसरी तरफ भागो ओ नहीं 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 तुम्हारी पुरी टोकरी में जंक के अलावा और कुछ नहीं है अब तुम देखना क्या तुम्हें ब्लेंडर की क्या जरूरत है चलावे इन सबसे स्मूदी बनाने की कोशिश करते है स्वादेश्ट पीने के लिए तैयार हो शुक्रिया ओ नहीं ये बहुत बक्वास है लगा ही था ये लो एक हेल्दी आपल खाओ शुक्रिया हेल्दी लड़की हे तुम कौन हो और तुम मेरे कैश रेजिस्टर पर क्या कर रही हो हिउ कितना गंदा है आउच डाड क्या आप थोड़ा ध्याच से कर सकते हैं आप मुझे गंजा कर देंगे माफ करो बेबी ब्रेट बनाना मेरे बस की बात नहीं है मदद चाहिए मैं आओ गई तुम कौन हो तुम्हारी वफ़दार ब्रेडिंग कोच डैंट आपको प्रोटीन की जरूरत है एक तासकी भरी ट्रिंक दीजिए ओ हाँ चलो शुरू हो जाओ उन्हें कोई नहीं रोक सकता चलो भी और तेज बढ़िया प्यारी ब्रेड्स है चलो अब आम पर काम करो बढ़िया वखाउट है क्या ये मज़ेदार नहीं था मैं अपनी लंबी बाजियों का क्या करूँ दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इन बाजियों का क्या करना है मुझे बिल्कुल नहीं पता परिशान मत हुए तो आपकी मदद करेंगे क्या आप हेल्दी लड़की के साथ शेप में आना चाहते हैं तो आप अभी तक कुछ क्यूं नहीं कर रहें मेरे बात दोह रहाएं इसे मज़ेदार बनाए और आक्टिव भी बीटियस के बैक अप डांसर्स की तरह नाचे मान लीजिए कि आप भीट से भरी बस में चड़ने की कोशिश कर रहे हैं अगली एक्सरसाइज जैसे कि हम दादी के गार्डन में बड़े केटपिलर्स को कुछ चल रहे हो अच्छे से करना ना भूले अब एक नई एक्सरसाइज मैंसे बेलरीना फ्रॉक बोलती हूँ स्कॉट करें और साइड में जुकें बहुत बढ़िया सूचें कि आपको दूर एक शेल्फ पर लगी धूल को पोचना है और आप उस तक पहुँच गए है अगली एक्सरसाइज मेरे सबसे स्टॉंग पैंस के लिए है और नीचे कमेंट करें कि आप कितनी बार वर्क आउट करते है प्यारे साथियों आप बहुत अच्छा काम कर रही थे लेकिन अब और नहीं नमबर गर गए है हमारे आफिस में जान डालनी होगी तुम स्नेल्स की तरह हो गए हो मैं तुम्हें नई जिन्दकी देने वाली हूँ हलो हेल्दी लड़की हमें तुम्हारी ज़रूरत है मैं आ गई हलो क्या आपके टेस्ट टॉकिस को थोड़ा हिलाने की ज़रूरत है मुझे ये कहना अच्छा लगेगा वाक आउट के लिए तैयार हो जाओ तुम भी दोस्त चलो काम करते है हाँ नाखून की मसल्स अच्छी लग रही है यहां आओ लड़कियो चलो ओफिस एरॉबिक्स शिरू करते है शिफ्ट पर चड़ो बेस्टी और एक और दो बहुत अच्छे तुम्हारे लिए माउस स्कॉट क्लिक करें और स्कॉट करें हिफ्टोन हो रही है पेपर लोड हो रही है अच्छा काम करते रहो सब एक साथ और एक और दो और तीन इस तरह नमबर्स आसमान चू रहे है आप और भी कर सकते है इस पॉइंट पर तुम्हारे उगली की मसल्स बॉड़ी बिल्डर जैसी है आगे बर्डो लड़कियों हम ओफिस ग्रेंट नहीं है हम चैंपियन है क्या तुम यहाँ चलना बन कर सकते हो मुझे इस फर्ष को साफ करते हुए पूरा दिन हो गया है और ऐसा लगता है मैंसे पूरा नहीं कर पा रही हूँ तुमने फिर से गंदकी कर दी मेरे पास एक आइडिया है चलो सफाई को मज़दार और कुछ काम का बनाए क्या तो चलो राइट पैर स्कॉट लेफ पैर स्कॉट पर साफ है पैर मजबूत है फिरकी जितनी साफ होगी अब्स उतने ही मजबूत होंगे मुझे इस तरह से सफाई करना बहुत पसंद आया अब भी आप्स पर काम करती रहो हाई मैं आ रही हूँ लिफ कहा है हलो लिफ आज खराब है हम चल कर जाएंगे ये काँ भी हिल्दी होगा नहीं ये बकवास है ये बकवास नहीं है ये हिल्दी है ठीक है चलो मोटिवेशन को बदलते है पैसे किसे चाहिए तुम सब सीर्यों पर मेरे पीछे आओ वाँ क्या मुझे कुछ और मिल सकते है मैं टॉप फ्लोर पर जा रहा हूँ ओ नहीं कितना भायानक है मैं क्या कर रही हूँ ओ नहीं मदद करो फ्यूँ ये बस एक बुरा सपना था यहां कौन है हेल्दी लटकी सान्विच को दूर रखो ये क्या गंदगी है तुम क्या खा रही हो तुम इसके बिना रह सकते हो पहले इसे अच्छी तरह से साफ करो तुम मेरे पीछे पढ़ गई हो मैं वरक आउट और सफाई एक साथ कैसे करू मुझे एक करी का पता है जब रोप पकड़ो स्पंज अब कूदो मैं शान्त हो जाओ मुझे तुम पर विश्वास है आगे बढ़ो और करो ऐसे सफाई करने में कितना मज़ा आ रहा है ये भगमान वो इसमें खो गया है बढ़िया काम दोस्त कमाल कर दिया यहाँ एक भी दाग नहीं है फिर मिलते है नहीं इसे भूल जाओ ओ नहीं मैं अपना स्कार्फ डालना भूल गई मैं इसका क्या करूँ तुम कौन हो स्कार्फ बहार ही रह गया कोई बात नहीं हेल्दी लड़की जानती है कि इसे कैसे इस्तमाल करना है चलो इसे वाशर से बानते है अंदर जाओ और इस तरह आपका DIY&D Cellulite मसाजर तयार है मैं समझ गई बढ़िया अपनी मसाज के मजे लो मुझे सच में तुम्हारी मदद की जरूरत है मेरे हजबन सोफे पर बैठ ही रहते है उन्हें कुछ भी करने का मन महीं करता ये तो भायानक है मैं तुम्हारी मदद करूँगी मैं विक्टिम को देखना चाहती हूँ वो वहाँ है दिन बर सुस्ती में पढ़े रहते है परिशान मत हो मैं उसे बचा लूँगी हलो, आलसी रिमोट मुझे दो ये रहा एक गेट चलो अपनी जिन्दगी को बदलो रिमोट फर्श पर है इसे उठाने के लिए स्कॉट करो नहीं, अब तुम्हारी बारी है रिमोट स्कॉट करो ठीक है मेरे गुटने मेरी पीट समझ गई ये खराब ठेस है यहाँ एक फिटबॉल है बैट जाओ और अपने हाथों को फैलाओ वाँ, ये काम कर रहा है हाँ, मैं देख सकती हूँ तुम्हारे लिए अच्छा है फिटबॉल के साथ अपने आप्स पर काम करो अब तुम्हारा हस्बेंट जल्दी शेप में आ जाएगा तुम्हारा जितना शुकुरिया करू उतना कम है हेल्दी लड़की, कमाल के बाइसेप्स है घर में काम करना सबसे अच्छा वाक आउट है वो, तुम बार पर लटके रह सकते हो ये तुम्हारे लिए अच्छा है तुम कितने स्टॉंग बन गए हो